तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 17 मार्च 2024 की, साथ ही में दिन है रविवार का। तो आइए बिना देर किए फटाफट से जानते हैं aaj ki taza khabarein और मुख्य समाचार। तो देखें आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर, लोकसभा चुनाव के तारीखों का हुआ ऐलान। लोकसभा के चुनाव सात फेज में होंगे। जी हाँ, लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का अभी हाल ही में बीते शनिवार को ऐलान कर दिया गया। इसके साथ ही पूरे देश में आचार संहिता लागू हो गई है। चुनाव आयोग ने कहा है लोकसभा चुनाव सात फेज में होंगे। आसान शब्दों में कहें तो सात दिन अलग अलग तारीखों पर देश की जनता लोकसभा के लिए वोट डालेगी। वहीं बताया गया है लोकसभा चुनाव का रिजल्ट 4 जून 2024 को घोषित किया जाएगा। साथ ही मैं आपको बता दें, वोटिंग से लेकर चुनाव के नतीजे आने तक में कुल 46 दिन लगेंगे। दोस्तों, आप इस मैप के जरिए अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि देश के किस राज्य में कौन कौन सी तारीखों को लोकसभा के चुनाव होंगे। जैसे कि यूपी में लोकसभा के चुनाव 19 अप्रैल को, 26 अप्रैल को, 7 मई को, 13 मई को, 20 और 25 मई को होंगे। इसके अलावा 1 जून को भी। बाकी ऐसे ही आप इस मैप के जरिए सभी राज्यों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि किस राज्य में कौन कौन सी तारीखों को कितने बार में चुनाव होंगे। इसी बीच आपको बता दें कि दैनिक भास्कर द्वारा एक मैप जारी किया गया है जिसमें आपको सभी 543 सीटों का डेटा मिल जाएगा। अगर आपको जानना है कि आपके इलाके से लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी पार्टी से कौन खड़ा है या किसी और पार्टी से कौन खड़ा है, तो आप उन सभी की डिटेल देख सकते हैं। इस मैप का लिंक हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। हालांकि दोस्तों, हम जानते हैं राज्यों के नाम बताने के बावजूद भी आप ये समझ नहीं पाएंगे कि आपके जिले में या आपके शहर में लोकसभा के चुनाव एग्जैक्ट किस तारीख को होंगे। तो दोस्तों, इसके लिए कुछ मिनट का इंतजार कीजिए। कुछ मेन खबरें बताने के बाद हम आपको देश के सभी राज्यों, देश के सभी शहरों और सभी जिलों के बारे में बताएंगे कि वहां पर किस तारीख को लोकसभा के चुनाव होंगे। लोकसभा चुनाव से पहले देशवासियों को मिला पीएम मोदी का लेटर व्हाट्सएप के जरिए लोगों के पास तक इसे पहुंचाया गया है। जी हां, लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों के ऐलान से पहले अभी हाल ही में बीते शनिवार को पीएम मोदी द्वारा लिखा गया एक लेटर देश के सभी लोगों तक पहुंचाया गया। ये लेटर मुझे भी मिला है। इसमें पीएम मोदी ने लिखा है कि आपका और हमारा साथ 10 साल पूरे करने जा रहा है। पीएम मोदी ने आगे लिखा, यह आपके विश्वास और समर्थन का ही नतीजा है कि हमने GST को लागू किया, आर्टिकल 370 को हटाया, तीन तलाक पर कानून बनाया, संसद में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाया, इसके अलावा भी कई और बड़े बड़े ऐतिहासिक फैसले किए। साथ ही पीएम मोदी ने आगे लिखा कि हम एक विकसित भारत के निर्माण के संकल्प को पूरा करने की दिशा में काम कर रहे हैं। इसके लिए मुझे आपके विचारों, सुझावों और समर्थन की जरूरत है। आसान शब्दों में कहें तो पीएम मोदी ने देश के सभी लोगों से सुझाव मांगा है। देश की तरक्की को लेकर जो भी योजनाएं आई हैं या आने वाले दिनों में क्या काम होने चाहिए, आपकी जो भी राय है, आपका जो भी सुझाव है, आप वो पीएम मोदी तक पहुंचा सकते हैं। वहीं आपको बता दें, इसी बीच ईवीएम को लेकर और पीएम मोदी को लेकर हमला बोला गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं अगली खबर में कि narendra modi और चुनाव आयोग एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, यानी कि दोनों मिले हुए हैं। हमें ईवीएम मशीन पे भरोसा नहीं है। संजय राउत ने दिया है ये बड़ा बयान। जी हाँ, शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने ऐसे ही कई बातें करके चुनाव आयोग पर निशाना साधा है। हालांकि इसी बीच ऐसी बातें करने वालों पर चुनाव आयोग का जवाब आया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगली खबर में चुनाव आयुक्त राजीव कुमार शायराना अंदाज में बोले, वफा खुद से नहीं होती और खता ईवीएम को कहते हो, यानी कि तुम्हें अपने ऊपर भरोसा नहीं है, लोग तुम्हें पसंद नहीं करते हैं, गलती तुम्हारी है, लेकिन अपनी पूरी गलती ईवीएम पे लगा देते हो। लोकसभा चुनाव को लेकर देखें एक और बड़ी खबर कि लोकसभा चुनाव के लिए यूपी बिहार सीमा पर उनचास चेक पोस्ट बनाए गए। इन सभी चेक पोस्ट पर चौबीसों घंटे रहेगी निगरानी, सुरक्षा को लेकर बड़े इंतजाम किए गए हैं। इसी बीच ये भी खबर आ रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर कि चुनाव आयोग ने जारी किया नया ऐप, अब फोन से ही कर सकेंगे शिकायत। चुनाव के दौरान अगर किसी भी प्रकार की छेड़खानी होते हुए आप पाते हैं तो इसकी शिकायत चुनाव आयोग की ऐप सी विजिल पर कर सकते हैं। चुनाव आयुक्त ने इस ऐप के बारे में जानकारी देते हुए बताया है कि एक बार शिकायत मिलने पर हमारी टीम 100 मिनट के अंदर यानी कि दो घंटे से पहले पहले जहां के लिए शिकायत की गई है वहां पर पहुंच जाएगी और वहां जो भी हालात होंगे उन सभी पर काबू पा लिया जाएगा। तो देश का कोई भी नागरिक प्ले स्टोर से सी विजिल ऐप को डाउनलोड कर सकता है। इसी कड़ी में एक और खबर आई है, जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, लोकसभा चुनाव का ऐलान होते ही केंद्र की एजेंसियां सक्रिय हो गई हैं, अपने काम में जुट गई हैं। चुनाव में फर्जी वोट डालने की कोशिश करने वाले, लालच देकर मतदाताओं को गुमराह करने वाले, अराजकता फैलाने वाले ऐसे सभी लोगों पर 20 एजेंसियां नजर रख रही हैं। अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा कोई काम करता हुआ पकड़ा गया उस पर सीधे कार्रवाई होगी। देखिए अगली खबर, मोदी सरकार का बड़ा तोहफा, देश में यहाँ पर petrol हुआ पंद्रह रुपए से ज्यादा सस्ता। आइए बताएं अधिक जानकारी। जी हाँ, केंद्र सरकार ने लक्षद्वीप की जनता को बड़ी राहत दी है। अभी हाल ही में लक्षद्वीप में petrol और डीजल की कीमतों में पंद्रह रुपए तीस पैसे की कटौती की गई। हालांकि दोस्तों आपको बता दें, इतनी ज्यादा कटौती होने के बावजूद भी लक्षद्वीप में petrol डीजल का दाम सौ रुपए से ज्यादा है। अभी बीते रोज तक एक लीटर petrol के लिए एक सौ सोलह रुपए तेरह पैसे देने पड़ रहे थे। हालांकि अब ये घटकर सौ रुपए पचहत्तर पैसे पे आ गया है। ऐसे ही डीजल का दाम पहले एक सौ दस रुपए इक्यानवे पैसे था, हालांकि अब ये घटकर पंचानवे रुपए इकहत्तर पैसे पे आ गया है। देखिए अगली खबर, भारत में मुसलमानों की आबादी हिंदुओं के बराबर कितने साल में होगी? एक नई रिपोर्ट में हुआ है इसका खुलासा। बताया गया है साल 2001 में हुई जनगणना के अनुसार भारत की कुल आबादी का 80.5 फीसदी हिंदू वर्ग का हिस्सा था, वहीं तेरह पॉइंट चार फीसदी मुस्लिमों की आबादी थी। आसान शब्दों में कहें तो साल 2001 में हर सौ लोगों में 80 या इक्यासी व्यक्ति हिंदू था और 13 या 14 बंदे मुस्लिम थे, बाकी दूसरे धर्म के थे। तो अब जानकारी के मुताबिक 2001 से लेकर अब तक मुसलमानों की आबादी जिस रफ्तार से बढ़ रही है, हालांकि वो रफ्तार हिंदुओं के मुकाबले में कोई ज्यादा नहीं है, लेकिन उसी रफ्तार के हिसाब से बताया गया है। स्क्रॉल डॉट इन के मुताबिक मुसलमानों की आबादी को हिंदुओं के बराबर होने में लगभग 220 साल लग सकते हैं। साथ ही में बताया गया है मुसलमानों की आबादी हर साल दो पॉइंट बासठ फीसदी के हिसाब से बढ़ रही है, हालांकि हिंदुओं की आबादी एक पॉइंट तिरासी फीसदी के हिसाब से बढ़ रही है। देखिए अगली खबर, होली के बाद दुर्लभ सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। बीते पचास सालों में ऐसा सूर्य ग्रहण नहीं लगा है। दुनिया के कई हिस्सों में ग्रहण के दौरान सूरज सात मिनट के लिए गायब हो जाएगा, दिन में ही पूरी तरह से अंधेरा छा जाएगा। जी हाँ, होली के पंद्रह दिन बाद यानी चैत्र अमावस्या पर सूर्य ग्रहण लग रहा है। ये सूर्य ग्रहण बहुत ही खास होगा क्योंकि पिछले पचास सालों में ऐसा ग्रहण नहीं लगा है। यह ग्रहण पिछली आधी सदी का सबसे लंबा पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा, यानी कि सूरज पूरी तरह से छुप जाएगा, दिन में ही अंधेरा हो जाएगा। हालांकि अगर सूतक काल की बात की जाए यानी कि ग्रहण का असर भारत में होगा या नहीं, तो आपको बता दें यह ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। इसी वजह से सूतक काल के मामले में भारत में इसका कुछ भी महत्व नहीं है। बाकी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि उत्तरी अमेरिका समेत ये ग्रहण देश के कौन कौन से हिस्सों में दिखाई देगा। ग्रहण लगने का वीडियो आ ही जाएगा। देखिए अगली खबर की नागरिकता के लिए किसी भी आवेदन को स्वीकार न किया जाए, सीए के खिलाफ असदुद्दीन ओवैसी ने सुप्रीम कोर्ट से लगाई है ये गुहार। जी हाँ, एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने भी सीए कानून को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। ओवैसी के अलावा भी कई और लोगों ने सीए के खिलाफ याचिकाएं दायर की हैं। सुप्रीम कोर्ट सभी याचिकाओं पर 19 मार्च को सुनवाई करेगा और ये फैसला कर सकता है कि सीए कानून पर रोक लगनी चाहिए या नहीं। हालांकि इसी बीच बताया गया है कि ओवैसी की ओर से जो याचिका डाली गई है उसमें यह कहा गया है कि जब तक इस मामले में सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला नहीं सुनाता तब तक सीए कानून के तहत किसी को भी नागरिकता न दी जाए। हालांकि आपको बता दें, ओवैसी गुहार लगाते रह गए, पर वहीं दूसरी ओर कई लोगों को नागरिकता दे दी गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं अगली खबर में कि सीए लागू होने के बाद गुजरात सरकार का बड़ा कदम, 18 पाकिस्तान के शरणार्थियों को दे दी है भारत की नागरिकता। जी हाँ, भारत में सीए लागू होने के बाद अभी हाल ही में बीते शनिवार को पहली बार गृह राज्य मंत्री हर्ष संघवी ने अहमदाबाद में निवास कर रहे 18 पाकिस्तानियों को भारत की नागरिकता दे दी है। वहीं बताया गया है अहमदाबाद जिले में अब तक ग्यारह सौ सड़सठ लोगों को भारत की नागरिकता दी जा चुकी है। देखिए अगली खबर, देश के गृह मंत्री अमित शाह बोले, पोक यानी कि पाकिस्तान का कश्मीर भारत का हिस्सा है, वहाँ के सभी लोग हमारे हैं, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान। जी हाँ, सीए के बाद पाकिस्तान के कश्मीर पर यह बड़ा बयान दिया है। देखिए अगली खबर, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना में एक करोड़ रजिस्ट्रेशन हुए। इस योजना में घरों को 300 यूनिट बिजली हर महीने फ्री मिलेगी। वहीं सालाना पंद्रह हजार रूपए की इनकम भी होगी। जी हाँ, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना में केवल एक महीने से भी कम समय में एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया है। इस बात की जानकारी प्रधानमंत्री मोदी ने खुद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए दी है। शायद आपको पता होगा इस योजना के तहत एक करोड़ घरों को 300 यूनिट बिजली हर महीने फ्री दी जाएगी। आपको बता दें, प्रधानमंत्री मोदी ने बीते 13 फरवरी 2024 को इस योजना को लॉन्च किया था। इस योजना के तहत रूफटॉप सोलर पैनल लगवाने वाले एक करोड़ परिवारों को पंद्रह हजार रूपए की सालाना आमदनी भी होगी। दोस्तों, हम आपको कई बार बता चुके हैं कि इस योजना से कैसे जुड़ना है, क्या क्या करना होगा। अब यहाँ पे दोबारा बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबा होगा। हालांकि इसकी जानकारी आपकी स्क्रीन पे दिखाई जा रही है। बाकी इस योजना की अधिक जानकारी के लिए आप official website PM Suryaghar dot gov dot in को विजिट कर सकते हैं। देखिए अगली खबर, बीजेपी पार्टी का चुनावी सॉन्ग हुआ रिलीज। इस गाने की मेन लाइन है, मैं मोदी का परिवार हूँ। पीएम मोदी ने भी इसे शेयर किया। जी हाँ, भाजपा ने बीते शनिवार को अपने चुनावी कैंपेन मैं मोदी का परिवार हूँ का थीम सॉन्ग रिलीज कर दिया। ये वीडियो पीएम मोदी ने भी शेयर किया। साथ ही में पीएम मोदी ने लिखा, मेरा भारत मेरा परिवार। बताया गया है इस नए सॉन्ग के वीडियो में देश के हर कोने के लोगों की झलक दिखाई गई है। महिलाओं से लेकर किसानों मजदूरों तक, छात्रों से लेकर युवाओं के लिए लागू की गई योजनाओं का इस वीडियो में जिक्र किया गया है और इसकी मेन लाइन है, मैं हूँ मोदी का परिवार। देखिए अगली खबर, ईडी समन केस में सीएम केजरीवाल को मिली अग्रिम जमानत। जांच एजेंसी के आठ बार बुलाने पर भी हाजिर नहीं हुए थे। हालांकि कोर्ट ने दे दी है राहत। जी हाँ, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अभी हाल ही में बीते शनिवार को प्रवर्तन निदेशालय के समन मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश हुए। पेशी के एक मिनट के बाद कोर्ट ने उन्हें अग्रिम जमानत दे दी, यानी कि अब अगला आदेश आने तक केजरीवाल की गिरफ्तारी नहीं हो सकती। वहीं कोर्ट ने इस मामले में केजरीवाल को हाजिर होने से भी छूट दे दी है, यानी कि केजरीवाल अब कोर्ट में वीडियो कॉलिंग के जरिए भी हाजिर हो सकते हैं। बात यह है कि ईडी ने कोर्ट से कहा कि वो शराब नीति को फाइनल करने से पहले हुई। बताया गया ईडी ने कोर्ट से कहा कि वो शराब नीति को फाइनल करने से पहले हुई बैठकों और रिश्वतखोरी के आरोपों पर केजरीवाल का बयान दर्ज करना चाहती है। यानी कि शराब घोटाले के मामले के अलावा भी केजरीवाल पर <clears throat> ईडी द्वारा केजरीवाल पर कई आरोप लगाए गए। ईडी ने कोर्ट से कहा कि हमने आठ बार बुलाया, लेकिन वो एक बार भी हाजिर नहीं हुए। इस पर केजरीवाल के वकील ने कोर्ट से अपील की कि उन्हें ईडी से वो दस्तावेज़ चाहिए जिनके आधार पर वो मुख्यमंत्री से पूछताछ करना चाहती है। ऐसे में कोर्ट ने ईडी को दस्तावेज़ देने का आदेश जारी कर दिए हैं। अब इस मामले में अगली सुनवाई एक अप्रैल को होगी। देखिए अगली खबर के यूएन में इस्लामोफोबिया के खिलाफ पाकिस्तान और चीन ने कराई वोटिंग। इसी कड़ी में सीएए और राम मंदिर का ज़िक्र किया गया। जी हाँ, यूएन की जनरल असेंबली में अभी हाल ही में बीते शनिवार को इस्लामोफोबिया यानी कि इस्लाम से नफरत के खिलाफ प्रस्ताव पास करने पर वोटिंग हुई। ये प्रस्ताव चीन के सहयोग से पाकिस्तान लाया था। हालाँकि भारत इस वोटिंग में शामिल नहीं हुआ। पाकिस्तान ने इस्लामोफोबिया के ज़िक्र में सीएए और राम मंदिर का भी ज़िक्र किया, यानी कि इन दोनों चीजों को भी इस्लामोफोबिया बताने की कोशिश की। पर यूएन में भारत की राजदूत रुचिरा ने इसकी कड़ी आलोचना की। यूएन में भारत ने कहा, सिर्फ़ एक धर्म नहीं बल्कि सभी धर्मों के नाम पर जो भेदभाव हो रहा है, जो नफरतें फैलाई जा रही हैं, चाहे वो यहूदी हो, मुसलमान हो, हिंदू हो, तो उन सभी के खिलाफ प्रस्ताव लाया जाना चाहिए। केवल इस्लाम के नाम पर ही क्यों ऐसा प्रस्ताव लाया गया कि लोग इस्लाम से नफरत करते हैं, यानी भेदभाव केवल इस्लाम के साथ नहीं, नफरत केवल इस्लाम के साथ नहीं बल्कि सभी धर्मों के साथ होती है। साथ ही में भारत ने यूएन में यह भी कहा कि अगर ऐसे ही प्रस्ताव आते रहे तो यूएन भी धर्मों में बंटकर रह जाएगा। यूएन को धर्म से ऊपर उठ के सोचना चाहिए। देखिए अगली खबर, हम पाकिस्तान की पूरी मदद करेंगे। सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने शहबाज शरीफ से की है बात, दिया है दिलासा। जी हाँ, सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अभी हाल ही में बीते शनिवार को पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ को यह भरोसा दिलाया है कि वो आर्थिक संकट से गुजर रहे उनके देश को पूरा समर्थन देंगे, यानी कि चाहे पैसों की आवश्यकता हो या कोई और आवश्यकता हो, मोहम्मद बिन सलमान उनके लिए खड़े हैं। देखिए अगली खबर, रिश्वतखोरी को लेकर यूएस एजेंसी कर रही है अडानी ग्रुप की जाँच। हालाँकि अडानी ग्रुप ने कहा है हमें ऐसी किसी जाँच के बारे में पता नहीं है। जी हाँ, अडानी ग्रुप को लेकर फिर से ये बड़ी खबर आ रही है जिसमें ये बताया गया है कि रिश्वतखोरी के मामले में अमेरिका की एजेंसी अडानी ग्रुप की जाँच कर रही है। हालाँकि अडानी ग्रुप ने ऐसे किसी भी खबर से अपना पल्ला झाड़ दिया है और ये कह दिया है कि हमें ऐसी कोई जानकारी नहीं है। देखिए अगली खबर, 700 साल पुरानी जिस मस्जिद पर डीडीए ने बुलडोजर चलाया था, अब उसे लेकर दिल्ली हाईकोर्ट का आया है बड़ा फैसला। शायद आपको पता होगा डीडीए ने बीते 30 जनवरी की सुबह मेहरौली में अंखूजी मस्जिद तोड़ दी थी। स्थानीय लोगों का दावा है कि मस्जिद का निर्माण लगभग 600 से 700 साल पहले हुआ था। फ़िलहाल ताजा जानकारी के मुताबिक अब इसी मस्जिद को लेकर जो टूटी हुई मस्जिद है, इसको लेकर हाईकोर्ट में याचिका डाली गई और ये कहा गया कि जो मस्जिद तोड़ी गई है तो उसके आसपास हमें रमजान के महीने में नमाज पढ़ने की परमिशन दी जाए। हालाँकि हाईकोर्ट ने मुस्लिम समुदाय की याचिका को खारिज कर दिया है और मना कर दिया है। देखिए अगली खबर की झारखंड में सैंतीस लाख छात्रों को दिए जाएँगे स्कूल बैग, इसके लिए लगभग सत्तावन करोड़ का खर्च आएगा। जी हाँ, अभी हाल ही में बीते सोलह मार्च को झारखंड मंत्रिमंडल ने सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक पढ़ने वाले सैंतीस लाख से ज्यादा छात्राओं को फ्री में स्कूल बैग देने का फैसला किया है। इस प्रस्ताव को मंजूरी भी मिल गई है, तो जल्द ही झारखंड के छात्राओं को स्कूल बैग दिया जाएगा। देखें अगली खबर, भारत में ही खेला जाएगा आईपीएल का पूरा सीजन। बीसीसीआई सचिव जय शाह का यूएई में मुकाबला कराने से इनकार, 22 मार्च को होगा पहला मैच। जी हाँ, इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल 2024 का पूरा सीजन भारत में ही खेला जाएगा। इसकी जानकारी बीसीसीआई की ओर से दे दी गई है। बात यह है कि अभी इस समय कुछ ऐसी खबरें चल रही थी जिसमें इस बात का दावा किया जा रहा था कि आईपीएल के कुछ मैच यूएई में होंगे, हालांकि इन सभी खबरों का खंडन करते हुए बीसीसीआई के सचिव ने पूरी बात बता दी है और ये कह दिया है कि पूरा सीजन भारत में ही खेला जाएगा। देखिए अगली खबर, यूएई में हो सकते हैं भारत के champions trophy match. Team India के पाकिस्तान जाने पर संशय बना हुआ है। एशिया कप के लिए भी इंडियन टीम पाकिस्तान नहीं गई थी, इस वजह से ऐसे सभी मैच इंडिया और पाकिस्तान से बाहर हुए थे। तो आने वाले दिनों में जो चैंपियंस ट्रॉफी होने वाली है तो ये मैच भी यूएई में हो सकते हैं। देखिए अगली खबर, डूंगरपुर मामले में आजम खान समेत चार को दोषी दिया गया करार। अब इस मामले में 18 मार्च को सजा सुनाई जाएगी। आजम खान को चुनाव से पहले लगा है बड़ा झटका। जी हाँ, डूंगरपुर बस्ती में घर में घुसकर मारपीट, गाली गलौज और धमकाने और आपराधिक षड्यंत्र रचने के मामले में सपा नेता आजम खान के साथ कई लोगों को दोषी करार पाया गया है। सभी दोषियों को 18 मार्च को सजा सुनाई जाएगी। वैसे अभी कई मामलों को लेकर आजम खान पहले से ही जेल में है। देखिए अगली खबर, टी प्लस जीरो सेटलमेंट का बीटा वर्जन 28 मार्च को लॉन्च होगा। शेयर बाजार को लेकर आई है ये बड़ी खबर। जी हाँ, सेबी ने 28 मार्च से ऑप्शनल बेसिस पर टी प्लस जीरो सेटलमेंट के बीटा वर्जन लागू करने को मंजूरी दे दी है। सेबी ने बताया है कि पहले तीन और छह महीने की प्रोग्रेस देखी जाएगी, जिसके बाद T plus zero settlement system को पूरी तरह से लागू करना है या नहीं, इस पर आगे का फैसला लिया जाएगा। दोस्तों, जो भी लोग शेयर बाजार में निवेश करते हैं, शेयर को खरीदते हैं, बेचते हैं, तो अभी इस समय भारतीय शेयर बाजार में टी प्लस वन का सिस्टम है। अगर कोई शेयर बेचता है तो उसे उस शेयर का पैसा मिलने में, वो पैसे बैंक खाते आने में एक दिन का समय लग जाता है। हालांकि टी प्लस जीरो सिस्टम लागू होने के बाद जैसे ही कोई शेयर बेचेगा तो कुछ ही देर के अंदर शेयर का बेचा हुआ पैसा बैंक खाते में आ जाएगा, या कोई शेयर खरीदेगा तो शेयर डीमेट अकाउंट में आ जाएंगे। कहने को कह सकते हैं हाथों हाथ। देखिए अगली खबर, हरियाणा की लाइफ लॉन्ग फैक्ट्री में बॉयलर फटा, पचास से ज्यादा कर्मचारी झुलसे। ऑटो स्पेयर पार्ट्स बनाने का काम कर रहे थे लोग। कई लोग बुरी तरह से झुलस गए हैं। यह हादसा अभी हाल ही में बीते रोज हुआ। इसकी झलकियां आप भी देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। दोस्तों आइए अब आपको लोकसभा चुनाव को लेकर वो जानकारी देते हैं जिसके बारे में हमने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि आपको बताएंगे कि आपके इलाके में या देश के किस जिले में या किस शहर में किस तारीख को लोकसभा के चुनाव होंगे। तो हम आपको ये पहले ही बता चुके हैं कि लोकसभा के चुनाव सात फेज में होंगे, यानी कि सात हिस्सों में सात दिन अलग अलग तारीखों पर देश के किसी न किसी हिस्से में वोट डाले जाएंगे। तो उन्नीस अप्रैल को यूपी के सहारनपुर, कैराना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, नगीना, मुरादाबाद, पीलीभीत और रामपुर में वोट डाले जाएंगे। ऐसे ही उन्नीस अप्रैल को ही राजस्थान के गंगानगर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जयपुर ग्रामीण, जयपुर, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलापुर, दौसा और नागौर में वोट डाले जाएंगे। ऐसे ही उन्नीस अप्रैल को ही मध्य प्रदेश के सीधी, शहडोल, जबलपुर, मंडला, बालाघाट और छिंदवाड़ा में उन्नीस अप्रैल को ही असम के काजीरंगा, सोनितपुर, लखीमपुर, डिब्रूगढ़ और जोरहट में वोट डाले जाएंगे। ऐसे ही उन्नीस अप्रैल को बिहार के औरंगाबाद, गया, नवादा और जमुई में वोट डाले जाएंगे। ऐसे ही उन्नीस अप्रैल को महाराष्ट्र के रामटेक, नागपुर, भंडारा, गोंदिया, गढ़चिरौली, चिमूर और चंद्रपुर में वोट डाले जाएंगे। उन्नीस अप्रैल को ही छत्तीसगढ़ के बस्तर में वोट डाले जाएंगे। जम्मू कश्मीर के उधमपुर में वोट डाले जाएंगे उन्नीस अप्रैल को ही। अरुणाचल प्रदेश के अरुणाचल पश्चिमी हिस्से में और अरुणाचल के पूर्व हिस्से में वोट डाले जाएंगे उन्नीस अप्रैल को ही। ऐसे ही इसी तारीख को मेघालय के शिलांग और तुरा में वोट डाले जाएंगे। त्रिपुरा के पश्चिमी हिस्सों में वोट डाले जाएंगे। इसके अलावा उन्नीस अप्रैल को उत्तराखंड के टिहरी में, गढ़वाल में, अल्मोड़ा में, नैनीताल में, उधम सिंह नगर में और हरिद्वार में वोट डाले जाएंगे। इसके अलावा उन्नीस अप्रैल को ही पूरे मिजोरम में और पुडुचेरी में वोट होंगे लोकसभा चुनाव के।
ऐसे ही तमिलनाडु के कई शहरों में वोट होंगे। उन सभी के नाम आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। ऐसे ही सिक्किम में, नागालैंड में, अंडमान निकोबार में और पश्चिम बंगाल के कूच बिहार में, अलीपुरद्वार में और जलपाईगुड़ी में उन्नीस अप्रैल को ही वोट डाले जाएंगे। ऐसे ही दूसरा फेज छब्बीस अप्रैल को होगा। छब्बीस अप्रैल के दिन यूपी के भी कई शहरों में, राजस्थान के भी कई शहरों में, कर्नाटक के भी कई शहरों में, मध्य प्रदेश के कई शहरों में, महाराष्ट्र के कई शहरों में, असम के, बिहार के, छत्तीसगढ़ के, जम्मू कश्मीर के और त्रिपुरा के भी कई जगहों पर, केरल के कई जगहों पर और पश्चिम बंगाल के भी कई जगहों पर वोट डाले जाएंगे। तो छब्बीस अप्रैल को इन सभी राज्यों में कौन कौन से शहर में वोट डाले जाएंगे, उन सभी के नाम आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर वीडियो को रोककर। ऐसे ही तीसरे हिस्से में, तीसरे फेज में यूपी के संभल समेत हाथरस में, गुजरात के कच्छ समेत कई और हिस्सों में, कर्नाटक के चिकोड़ी समेत कई हिस्सों में, महाराष्ट्र के रायगढ़ समेत कई हिस्सों में, मध्य प्रदेश के मुरैना समेत कई हिस्सों में, इसके अलावा असम के कई हिस्सों में, बिहार के झंझारपुर समेत कई हिस्सों में, छत्तीसगढ़ के कई हिस्सों में, दमन और दीव के कई हिस्सों में, गोवा में, जम्मू कश्मीर में और पश्चिम बंगाल में भी सात मई दो हज़ार चौबीस को वोट डाले जाएंगे तीसरे फेज के तहत। ऐसे ही चौथा फेज तेरह मई दो हज़ार चौबीस को होगा। इस दिन भी यूपी के शाहजहांपुर समेत यूपी के कई हिस्सों में, मध्य प्रदेश के देवास समेत कई हिस्सों में, आंध्र प्रदेश के अराकू समेत कई हिस्सों में, महाराष्ट्र के नंदुरबार समेत कई हिस्सों में, बिहार के दरभंगा समेत कई हिस्सों में, उड़ीसा के कालाहांडी समेत कई हिस्सों में, जम्मू कश्मीर में, झारखंड के भी कई हिस्सों में, तेलंगाना के भी कई हिस्सों में और पश्चिम बंगाल के भी कई हिस्सों में चौथे फेज के तहत तेरह मई दो हज़ार चौबीस को वोट डाले जाएंगे। ऐसे ही पांचवें चरण के तहत बीस मई दो हज़ार चौबीस को यूपी के मोहनलालगंज समेत कई हिस्सों में, महाराष्ट्र के धुले समेत कई हिस्सों में, बिहार के सीतामढ़ी समेत कई हिस्सों में, उड़ीसा के बरगढ़ समेत कई हिस्सों में, झारखंड के भी कई हिस्सों में और पश्चिम बंगाल के बनगांव समेत कई हिस्सों में वोट डाले जाएंगे बीस मई दो हज़ार चौबीस को पांचवें फेज पांचवें हिस्से के तहत। ऐसे ही छठा चरण पच्चीस मई दो हज़ार चौबीस को होगा। इस दिन भी यूपी के कई हिस्सों में, हरियाणा के, बिहार के, दिल्ली के, उड़ीसा के और झारखंड के और पश्चिम बंगाल के कई हिस्सों में वोट डाले जाएंगे। ऐसे ही सातवां और आखिरी चरण एक जून दो हज़ार चौबीस को होगा। इस दिन भी यूपी के महाराजागंज समेत यूपी के कई हिस्सों में, पंजाब के अमृतसर समेत कई हिस्सों में, बिहार के नालंदा समेत कई हिस्सों में, उड़ीसा के कई हिस्सों में, हिमाचल प्रदेश के कई हिस्सों में, झारखंड के कई हिस्सों में, पश्चिम बंगाल के कई हिस्सों में और चंडीगढ़ में वोट डाले जाएंगे। तो कुल सात हिस्सों में पूरे देश में लोकसभा चुनाव की वोटिंग होगी। फिर चार जून दो हज़ार चौबीस को लोकसभा चुनाव के परिणाम रिजल्ट आएंगे। दोस्तों, आप अपने शहर का नाम देखने के लिए या किसी और शहर का नाम देखने के लिए कि वहाँ पे वोटिंग किस तारीख को होगी, वीडियो को रोक सकते हैं और वो जानकारी आपको मिल जाएगी। देखिए अगली खबर, लोकसभा चुनाव के साथ चार राज्यों में विधानसभा चुनावों का ऐलान हुआ। आंध्र प्रदेश में तेरह मई को, अरुणाचल में और सिक्किम में उन्नीस अप्रैल को वोटिंग होगी। जी हाँ, अभी हाल ही में बीते सोलह मार्च को लोकसभा चुनाव के साथ चार राज्यों में आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ। अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में एक फेज में उन्नीस अप्रैल को मतदान होगा, यानी कि मुख्यमंत्री का चुनाव होगा। इसी बीच तेरह राज्यों की छब्बीस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव भी होंगे। ये उपचुनाव बिहार में, गुजरात में, हरियाणा में, झारखंड में, महाराष्ट्र में, त्रिपुरा में, वेस्ट बंगाल में, तेलंगाना में, हिमाचल प्रदेश में, राजस्थान में, कर्नाटक में और तमिलनाडु में कई सीटों पर होंगे एक जून के बाद। दोस्तों, आप नहीं जानते हो तो आपको बता दूं, उपचुनाव ऐसे चुनाव को कहा जाता है जब बीच में कोई विधानसभा की सीट खाली हो जाए, उसका जो नेता है उसकी मृत्यु हो जाए या किसी वजह से वो सीट खाली हो जाए, तो जब ऐसी सीट के लिए वोट डाले जाते हैं, इसको ही उपचुनाव कहते हैं। देखिए अगली खबर, ये देश की भावना के खिलाफ है। सात हिस्सों में चुनाव कराने पर भड़की ममता बनर्जी, चुनाव आयोग को खूब सुनाया। देखिए अगली खबर, देश के बारह राज्य ऐसे हैं जहां महिलाएं वोट डालने के मामले में पुरुषों से भी आगे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में इसकी जानकारी दी। हालांकि ये नहीं बताया गया कि वो देश के बारह राज्य कौन से हैं। देखिए अगली खबर, केवल पंद्रह महीने की एफडी पर आठ पॉइंट पचास फीसदी का ब्याज मिलेगा। इतना ज्यादा ब्याज देने वाले बैंक का नाम उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक है। अगर इस बैंक में पंद्रह महीने की भी एफडी कराते हैं तो आठ पॉइंट पचास फीसदी का ब्याज मिलेगा। वहीं जो वरिष्ठ नागरिक हैं, बुजुर्ग हैं, उनको नौ फीसदी का ब्याज मिलेगा। हालांकि ये काफी छोटा बैंक है। देखिए अगली खबर, तेईस मार्च तक ईडी की कस्टडी में भेजी गई के कविता, दिल्ली की कोर्ट का बड़ा फैसला। जी हाँ, दिल्ली की कोर्ट ने शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में के कविता को ईडी की कस्टडी में भेज दिया है। तेलंगाना की पूर्व सीएम केसीआर की बेटी के कविता को तेईस मार्च तक के लिए ईडी की कस्टडी में भेजा गया है, उनसे पूछताछ की जाएगी। देखिए अगली खबर, तिहाड़ जेल में बंद महाठग सुकेश चंद्रशेखर ने फिर फोड़ा लेटर बम, कहा मुझे धमकियां दे रहे हैं अरविंद केजरीवाल। आसान शब्दों में कहें तो सुकेश ने एक बार फिर से केजरीवाल पे ये बड़ा आरोप लगाया है खत लिखकर। देखिए अगली खबर, राम रहीम और हनीप्रीत के कहने पर बेअदबी की गई थी, आरोपी बोला लॉकेट फेंकने से नाराज होकर ईंट का जवाब पत्थर से देने को कहा था। जी हाँ, पंजाब के मशहूर बरगाड़ी बेअदबी कांड के आरोपी प्रदीप कलेर ने एसआईटी को दिए बयान में सनसनीखेज खुलासे किए हैं। उसने कहा है कि ये बेअदबी राम रहीम और हनीप्रीत के कहने पे की गई थी। अब अगर आप ये मामला जानते होंगे तो समझ गए होंगे। देखिए अगली खबर, नवाज शरीफ की विदाई हो गई है लगभग तय, आर्मी ने मार्चिंग ऑर्डर दे दिया है, जल्दी वो छोड़ सकते हैं पाकिस्तान और जा सकते हैं लंदन। देखिए अगली खबर, बिटकॉइन पहली बार इकहत्तर हजार डॉलर के पार गया। जी हाँ, बिटकॉइन पहली बार इकहत्तर हजार डॉलर के पार चला गया है। अभी इस समय एक बिटकॉइन की कीमत इकहत्तर हजार तीस डॉलर है। देखिए अगली खबर, राहुल गांधी बोले इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए हफ्ता वसूली की गई। न्याय यात्रा के दौरान ठाणे में कहा मोदी अडानी एक ही है, इन्हें मिलाकर मोडानी कहें। जी हाँ, राहुल गांधी ने एक बार फिर से पीएम मोदी और गौतम अडानी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए बीजेपी पार्टी के लिए जो चंदा लिया गया तो असल में वो हफ्ता वसूली थी। मोदी अडानी एक ही है, ये दोनों मिले हुए हैं। देखिए अगली खबर, यूपी में आंगनवाड़ी वर्कर्स के पच्चीस हजार पदों पर निकली भर्ती, अधिकतम आयु पैंतीस साल है, बारहवीं पास वाले कर सकते हैं आवेदन। अधिक जानकारी के लिए या आवेदन करने के लिए आधिकारिक website UP Anganwadi Bharti dot in पर जाना होगा, यहीं पे वैकेंसी की अधिक जानकारी मिल जाएगी। देखिए अगली खबर, क्रू मूवी का नया ट्रेलर आया सामने। इस मूवी में करीना कपूर, कृति सेनन और तब्बू देखने को मिलेंगी एयर होस्टेस के रूप में। मूवी में है सोने यानी कि गोल्ड की कहानी। देखिए अगली खबर, किसी को मुझे कॉपी करना नहीं चाहिए, सारा अली खान बोली, क्योंकि नमस्ते करना कोई एक्टिंग नहीं है, ये मेरा नेचर है, मैं लोगों से हमेशा ऐसे ही मिलती हूँ, हाथ जोड़कर, ये मैं एक्टिंग नहीं करती हूँ। देखिए अगली खबर, सिद्धार्थ मल्होत्रा की योद्धा मूवी की बॉक्स ऑफिस पर हुई खराब शुरुआत, पहले दिन केवल चार करोड़ दस लाख रुपए का कलेक्शन हुआ। हालांकि अजय देवगन की शैतान मूवी इससे बेहतर कमाई कर रही है। देखिए अगली खबर के स्कोडा ने एपिक का कॉन्सेप्ट मॉडल किया पेश, यह entry level electric SUV car full charge होने पर 400 किलोमीटर तक दौड़ेगी, अनुमानित प्राइस तेईस लाख रुपए हो सकता है।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.